नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Power Plant Instrumentation में। और आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आया हूं, जो है कि क्यों हम लोग कंट्रोल एंड instrumentation में 4 to 20 milliamps DC signal का यूज करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं चार टॉपिक्स कवर करने वाला हूं दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि 2 wire loop power transmitter क्या होता है, और सेकंड बताऊँगा कि क्यों हम लोग 4 to 20 milliamps DC signal का यूज करते हैं, और थर्ड है हमारा कि क्यों हम लोग 0 to 20 milliamps DC signal का यूज नहीं करते हैं, और क्यों हम लोग Voltage सिग्नल का भी यूज नहीं करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं ये चारों टॉपिक्स क्लियर करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आप लोग को मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा fundamentals of 4 to 20 milliamps current loops के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप ये फिगर में देख पा रहे हैं, ये हमारा फील्ड एरिया है और ये हमारा DCS control panel side का एरिया है। तो हमारे फील्ड एरिया में हमारे transmitter लगे होते हैं, जो क्या करते हैं, इस प्रोसेस लाइन में कितना प्रेशर है, कितना फ्लो है, जिस टाइप का भी आपका transmitter लगा हुआ है फील्ड में, वो क्या करता है, फिजिकल क्वांटिटी को हमारे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। ये एक तरीके का एक ट्रांसड्यूसर का वर्क करता है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या होता है, ये 2 wire loop power transmitter है। इसमें सिर्फ 2 वायर होते हैं दोस्तों। इन्हीं 2 वायर से ये transmitter को पावर अप भी होता है, और इन्हीं 2 वायर से हमारा जो सप्लाई है, जो सिग्नल का सप्लाई है, वो हमारे कार्ड्स तक, कंट्रोल रूम तक जाता है दोस्तों। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, 2 wire loop power transmitter बोलते हैं, क्योंकि ये क्लोज करंट loops में वर्क करता है दोस्तों। तो ये एक सीरीज में कनेक्टेड होता है दोस्तों, और यहाँ पे 250 ओम का रेजिस्टेंस होता है दोस्तों। ये हमारा पावर सप्लाई यूनिट है 24 वोल्ट DC, क्योंकि इस transmitter को ऑपरेट करने के लिए 24 वोल्ट DC का ही यूज किया जाता है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हम लोग समझते हैं कि how does a 4 to 20 milliamps current loops work. तो ये ohm's Law के प्रिंसिपल पे वर्क करता है दोस्तों। ohm's Law का प्रिंसिपल क्या होता है, V equal to IR। Voltage directly proportional होता है हमारे करंट के और रेजिस्टेंस के। तो दोस्तों Ohm's law state that the voltage across a conductor is directly proportional to the current flowing through it. तो जैसा कि आप ये फिगर में देख पा रहे हैं, ये हमारा पावर सोर्स है दोस्तों, और यहाँ पे आपके लोड लगे हुए हैं दोस्तों। तो ये फर्स्ट लोड हो गया, ये सेकंड लोड हो गया और ये थर्ड लोड। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जैसे ही हमारा ये वोल्टेज इस लोड के अक्रॉस पास होगा दोस्तों, तो हमारा वोल्टेज यहाँ पे ड्रॉप होगा, बट हमारा जो करंट का सिग्नल है, जो करंट है हमारा जो फ्लो हो रहा है, वो उसमें कोई इफेक्ट नहीं आएगा, ये सेम करंट यहाँ पे फ्लो होती रहेगी दोस्तों। तो यहाँ से आपको इतना समझ में तो आ ही गया होगा कि हमारा वोल्टेज ड्रॉप होता है बट हमारा करंट ड्रॉप नहीं होता है दोस्तों। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि वोल्टेज का यूज नहीं करते हैं हमारे कंट्रोल सिग्नल में दोस्तों, ठीक है। क्यों करंट का यूज करते हैं? क्योंकि करंट हमारा जो है ड्रॉप नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। करंट सिग्नल हमारा ड्रॉप नहीं होता है, इसकी वजह से। तो एक तो आपको डाउट क्लियर हो गया दोस्तों। तो चलिए अब आगे बात करते हैं, हम ये तीनों डाउट क्लियर करेंगे कि why do we use 4 to 20 milliamp DC, why do we not use 4 to 20 milliamp DC signal, why do we not use voltage signal. तो चलिए एक एक करके हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं voltage signal dropped but current signal not dropped. जैसे हमारे फील्ड में जो transmitter लगे होते हैं, हमारे जो कंट्रोल instrumentation जो डिवाइसेस लगी होती हैं, वो क्या होती है, हमारे लॉन्ग डिस्टेंस हो जाता है, क्योंकि फील्ड एरिया और हमारा जो कंट्रोल पैनल एरिया है उसके बीच में काफ़ी डिस्टेंस हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं कि वोल्टेज सिग्नल का यूज नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक जब सिग्नल आएगा तो वोल्टेज आपका ड्रॉप हो जाएगा। तो हमको measurement सिस्टम में हमको एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। जैसे मान लीजिए आपका कोई transmitter लगा हुआ है फील्ड में 0 से 10 बार का लगा हुआ है। अब यहाँ पे आपने कैलिब्रेशन कर दिया transmitter को कि हमारा 0 बार प्रेशर पे 4 मिलियम्स आउट करेगा और 10 बार पे हमारा 20 मिलियम्स आउट करेगा, ठीक है। तो हमारा करंट के फॉर्म में अगर आपने ले रखा है, करंट सिग्नल है, तब तो ये जितना यहाँ से आउट करेगा आपका transmitter, सेम करंट आपको यहाँ पे रिसीव होगा आपके कंट्रोल पैनल एंड पे, ठीक है। बट अगर आपने यहाँ पे वोल्टेज सिग्नल ले रखा है दोस्तों, वोल्टेज आउटपुट ले रखा है, तो आप अगर यहाँ पे अगर 5 वोल्ट DC signal अगर यहाँ से आप आउट कर रहा है transmitter, तो यहाँ पे जाते जाते वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा, तो एरर आएगा, एक्यूरेसी नहीं रहेगी। और एक रीज़न और क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपका कोई हाई टेंशन की लाइन है, अगर आपके सिग्नल केबल के पास से गुजर रही है तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो है प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, वेरिएशन आएगा, हंटिंग आएगा, कभी भी प्रॉपर आपको वैल्यू नहीं मिल पाएगी दोस्तों। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है कि हम लोग करंट सिग्नल का यूज करते हैं, वोल्टेज सिग्नल का यूज नहीं करते हैं दोस्तों। तो चलिए इसको मैं एक बार इरेज कर देता हूँ दोस्तों। अब बात करते हैं अपने सेकंड रीजन का। सेकंड रीजन क्या है कि why do we not use 0 to 20 milliamps DC signal. क्यों हम लोग 0 से 20 मिलियम्स DC signal का यूज नहीं करते हैं, क्यों हम लोग 4 to 20 milliamps DC signal का यूज करते हैं। तो इन दोनों का डिफरेंस अभी मैं आपको बताता हूँ एक एग्जाम्पल के जरिए, जिससे आपको इन दोनों में डिफरेंस क्लियर हो जाएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा दोस्तों। तो चलिए फिर से एक एग्जाम्पल लेते हैं। सेम 0 से 10 बार का आपका transmitter का रेंज है दोस्तों। अब आपने यहाँ पे 4 to 20 में 0 प्रेशर पे 4 मिलियम सेट कर रखा है और 10 बार पे 20 मिलियम सेट कर रखा है। अब अगर बात करूँ मैं 0 से 20 मिलियम्स का, तो ये यहाँ पे 0 मिलियम्स हो जाएगा दोस्तों और यहाँ पे 20 मिलियम्स हो जाएगा। ये कॉन्फ़िगरेशन आपने मान लीजिए चेंज कर दिया, आपने 0 से 20 मिलियम्स कर दिया, ठीक है। तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी और इसमें क्या बेनिफिट होता है, तो इन दोनों में मैं आपको डिफरेंस क्लियर करता हूँ। अब जैसे मान लीजिए कि जब आपका प्रेशर 0 होगा तो 4 to 20 milliamps के रेंज में क्या होगा, आपको 4 मिलियम्स कंटिन्यूअस आपको DCS में आपके कंट्रोल रूम में मिलता रहेगा दोस्तों, जिससे क्या होगा कि आपको ये कंफर्म रहेगा कि आपका सिग्नल भी ओके है, आपका transmitter भी ओके है। बट अगर आपने 4 मिलियम्स की जगह 0 मिलियम्स का सिग्नल अगर आपने लिया है तो आपको ये क्लियर नहीं होगा कि आपका प्रेशर एक्चुअल में 0 हुआ है या कहीं आपका सिग्नल केबल में इशू हो गया है या आपके transmitter में इशू हो गया है। तो इसलिए सेकंड रीजन क्या है कि fault like open circuit can easily be detected. इसमें क्या होगा, 4 मिलियम्स में जैसे ही ये ओपन सर्किट होगा, ठीक है, जैसे ये ओपन सर्किट होगा तो आपको मालूम चल जाएगा कि हाँ कहीं ना कहीं हमारे केबल में या हमारे transmitter में कुछ प्रॉब्लम हो गई है दोस्तों। तो ये सेकंड रीजन आपको I hope आपको समझ में आ गया हो। चलिए अब बात करते हैं हम लोग अपने थर्ड रीजन का। थर्ड रीजन क्या है कि ADC of the controller only process voltage signal that are in the range of 1 to 5 volt। तो इसको मैं एक बार इरेज कर देता हूँ और फिर समझाने की कोशिश करता हूँ। तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि जो भी हमारे कार्ड्स होते हैं वो हमारे डिजिटल सिग्नल को ही मेजर करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोग क्या लगाते हैं, एक ADC लगाते हैं। ADC क्या है, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। वो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। तो जो हमारे कार्ड्स होते हैं वो 1 to 5 volt में ही वर्क कर पाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो हम लोग का मेन काम क्या होता है कि जो हम अपना 4 to 20 million जो करंट सिग्नल हम लोग का आ रहा है फील्ड से, वो हमारा कार्ड्स में यहाँ पे ADC लगा होता है और वो क्या करता है 1 to 5 volt DC signal में कन्वर्ट करता है दोस्तों। तो एक रीजन क्या है 1 to 5 volt में कैसे कन्वर्ट होता है, तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ। तो एक बार इसको फिर से इरेज कर देता हूँ। तो जैसा कि आपको मालूम है कि ये हमारा जो रेजिस्टेंस होता है वो 250 ओम फिक्स होता है दोस्तों, और हमारा जो करंट होता है 4 to 20 milliamps वो क्या होता है, हमारे जो प्रोसेस के अकॉर्डिंग जो हमारा transmitter का आउटपुट होता है 4 to 20 milliamps वो आपका वेरी करेगा। तो जैसे मान लीजिए आपका 4 मिलियम्स transmitter आउट कर रहा है, तो यहाँ से आप वैल्यू यहाँ पे 4 मिलियम्स का एम्पियर में कन्वर्ट कर लीजिए, 0.004 एम्पियर आएगा निकल के, और यहाँ पे 250 से मल्टीप्लाई करके ये 1 वोल्ट DC आ गया आउटपुट आपका We output जो है 1 वोल्ट DC हो गया दोस्तों, ठीक है। तो ये इसका जीरो रेंज हो गया आपका कि 1 वोल्ट तो हो गया। अब अपर क्या है 5 वोल्ट, तो 20 मिलियंस हम लोग क्यों लेते हैं, 20 को 0.020 हो गया एम्पियर में कन्वर्ट कर लिया और इसको 250 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 वोल्ट आपका निकल के आएगा। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो आपका 4 to 20 milliamps जो फील्ड से आ रहा है उसको यहाँ पे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर में यहाँ पे 1 to 5 volt में कन्वर्ट कर दिया जा रहा है दोस्तों। तो जो हमारे कार्ड्स हैं वो 1 to 5 volt के रेंज में वर्क करते हैं दोस्तों। ये एक बहुत ही बड़ा रीजन है जिसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं कि 4 to 20 milliamps का ही यूज करते हैं दोस्तों। दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट्स करके ज़रूर पूछिएगा, मैं आपके कमेंट्स का ज़रूर रिप्लाई करता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।